Jawan रिलीज हुई थी 7 सितंबर को, जिसका फर्स्ट डे फर्स्ट शो मैंने देखा, उसका Review भी किया, उस पर 2 मिलियन व्यूज भी आ गए, highest views on my channel. उसके बाद मैंने Jawan पर एक भी वीडियो नहीं बनाया, तो सोचा Jawan को एक बार फिर से देख लेते हैं। तो मैं गया ठीक 11 दिन बाद फिर से थिएटर में, जहां 11 दिन बाद भी मैंने थिएटर को ऑलमोस्ट हाउसफुल ही देखा। अब ये सिर्फ मेरे शहर नागपुर में हो रहा है या कहीं और भी, ये नहीं पता, लेकिन भाई साहब मुझे नहीं लगा कि आज लगाया गया शो कोई Corporate booking थी। लोग आए थे, अच्छे खासे आए थे और जेन्युइन लोग आए थे। मैंने वीडियोस भी निकाले, व्लॉग भी बनाया जो मेरे रैंडम योगी चैनल पर आएगा, सब्सक्राइब कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। लेकिन आज क्योंकि मैंने इस फिल्म को फिर से एक बार अच्छे से देखा है, तो आज इस फिल्म का दूसरा Review करते हैं, पॉजिटिव्स, नेगेटिव्स और स्पॉयलर्स के साथ। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। पॉजिटिव्स की अगर बात करें तो भाई साहब बहुत से है। सबसे पहले तो मैंने इसके पहले एसआरके का ऐसा अवतार पहले किसी भी फिल्म में नहीं देखा है। एकदम मासी अवतार में प्रेजेंट किया गया है एसआरके को और इसका पूरा श्रेय जाता है डायरेक्टर Atlee को कि उन्होंने एसआरके को इस तरीके से सोचा। एसआरके की इस फिल्म में वैसे देखा जाए तो सिर्फ दो रोल्स ही है, एक बाप और एक बेटा। लेकिन अगर सिर्फ कैरेक्टर प्रेजेंटेशन की बात करें तो उनको हम इस फिल्म में आ, सात अवतार में देख सकते हैं। फर्स्ट वो पट्टियों वाला लुक, सेकंड पट्टियां निकलने के बाद वाला लुक, थर्ड वो बाल्ड वाला लुक, फोर्थ जेलर वाला लुक, then fifth लंबे बाल वाला लुक, then sixth mask वाला लुक एंड सेवन फादर वाला बैड एस लुक। एंड सभी लुक्स में जब एसआरके की एंट्री होती है ना, इवन हमको पता है कि वो इंसान एक ही है, लेकिन हर बार उनका अवतार अलग-अलग होता था, तो वो हर बार इतना मासी था कि हर कोई उनके एंट्री पर खुश हो रहा था। एंड पर्सनली अगर बोलोगे तो I love the father character Vikram Rathore, जिसकी एंट्री होती है इंटरवल में and one of the best interval block बोल सकते हैं इस वाले सीन को। एंड ट्रेलर जब आया था तो हम लोगों ने बहुत सी थियरीज बनाई थी कि ट्रेन वाला सीन क्लाइमैक्स वाला होगा, वो फर्स्ट सीन जहां पट्टियों में एसआरके बंधे हुए हैं वो इंटरवल के बाद बैक स्टोरी वाला सीन होगा वगैरह वगैरह। लेकिन Atlee ने बहुत ही अलग तरीके से स्टोरी का प्रेजेंटेशन किया है। आप पहले दो सीन में और इंटरवल ब्लॉक में इतना वंडरफुली अटैच्ड हो जाते हो कि आगे क्या होगा ये देखने के लिए बैठे रहते हो। ऊपर से इस फिल्म में बहुत से सोशल इश्यूज को सामने रखा गया है और जब जब सोशल इश्यूज को फिल्म के थ्रू सामने रखा जाता है तब तब ऑडियंस और भी ज्यादा फिल्म के साथ अटैच्ड होती है। इस फिल्म में किसान की आत्महत्या और उनके लोन प्रोसेस को लेकर बात की गई है। इस फिल्म में गवर्नमेंट हॉस्पिटल की बेहाली को रियलिटी के साथ दिखाया गया है। इस फिल्म में राजनीति के पीछे चल रहे करप्शन को दिखाया गया है, वोटिंग के महत्व को समझाया गया है। सो ओवरऑल अगर देखा जाए तो ये एक थॉट प्रोवोकिंग फिल्म है जिसमें सिस्टम कैसे होना चाहिए इस पर ज्यादा बात की गई है। लेकिन इसी के साथ इस फिल्म को ऐसा भी बनाया गया है कि ये मासी फील हो। Music मुझे पर्सनली पहले अच्छा नहीं लगा था, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे बार बार सुन रहा हूँ, सोशल मीडिया की रील्स पर बार बार जब ये गाने कान पर पड़ रहे हैं, फील हो रहा है कि साला काफी अच्छे सॉन्ग्स बनाए हैं। लेकिन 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 इस फिल्म के कुछ निगेटिव्स भी है। लाइक like, अगर आपने मनी हाइस्ट की पूरी सीरीज देखी है, मैंने देखी है, तो बहुत बार आपको लगेगा कि बहुत सारे सीन्स से डायरेक्टर Atlee इंस्पायर हुए हैं। बहुत से लोग इन सारे सीन्स को कॉपी बोल देंगे डायरेक्टली, लेकिन मैं कहूंगा इंस्पायर हुए हैं क्योंकि वो डायरेक्ट प्रेजेंटेशन नहीं था। बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी सोशल मीडिया में घूम रहे हैं कि ये फिल्म मनी हाइस्ट का देसी वर्जन है। दूसरा नेगेटिव है Kaveri Amma. I don't think so कि जिस एक्ट्रेस ने, नाम याद नहीं आ रहा मुझे, कावेरी अम्मा का रोल किया है वो उस रोल के लिए सूट हो रही है। स्पेशली जब शाहरुख यानी आजाद बड़ा हो गया है तब आजाद और कावेरी अम्मा एक साथ जच ही नहीं रहे थे। एक और मिस्टेक थी इस फिल्म के लास्ट वाले सीन में जहां संजय दत्त जेल के बाहर अपनी पूरी फौज लेके खड़ा है, वो खुद अंदर नहीं जा पा रहे, तो काली जो है इस फिल्म का विलन विक्रम राठौड़ को बंदी बनाकर और अपनी गैंग को लेकर अंदर कैसे चला गया? I mean I know कि काली जो है वो विक्रम राठौड़ और उसके आदमी को टॉर्चर करता है सीक्रेट रास्ता जानने के लिए, लेकिन जब वो वहां पे पहुंचता है वो डायरेक्टली दिखाया गया है, वो रास्ता नहीं दिखाया गया कि वो कैसे पहुंचता है। अगर वो थोड़ा सा एलाबोरेट करके दिखाते या थोड़ा उसमें घुसकर दिखा देते तो ज्यादा अच्छा होता। तीसरी बात जो मुझे बस फोर्स्ड लगी, not a mistake, कि जब सिर्फ एक ही मुलाकात हुई है आजाद और नर्मदा की, हीरो हीरोइन की, तो उसके 20 सेकंड बाद ही लव सॉन्ग कैसे? आई I mean mean, थोड़ा तो टाइम ले लेते ना। बट I think एक मासी एक्शन थ्रिलर मूवी को एंजॉय करते वक्त इन सब बातों पर ध्यान नहीं दिया जाता। ऊपर से एसआर के सामने है तो ऑडियंस वैसे ही उनके लिए पागल है। एनीवेज, मैंने मूवी जब दूसरी बार सिर्फ ऑडियंस पॉइंट ऑफ व्यू से देखी, I really enjoyed it a lot. बाकी आपने कितनी बार देखी और देखी भी कि नहीं, मुझे कमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।